अगर आप इस चैनल पर पहली बढ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके यहां पर आपको इसी तरह की लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो की सिख्छा से जुड़ी हुए चतिस गर्स से जुड़ी हुए वह लगतार आपको इसी चैनल पर मिलती ने इस वीडियो में आपको यह नंद कुमार पटेल उनिवर्सिटी से बहुत ही इंपोर्टेंट नोटिफिकेशन हालागे चोटा सा दो नोटिफिकेशन बताऊंगा लेकिन बहुत ही इंपोर्टेंट और बहुत ही काम की है तो वीडियो के अन तक जरूर देखिए और सभी लोगों से रिक्वेस्ट है अ तो वहाँ पर भी ये स्ज치िए से जी जी किसन वहाँ पर भी चैनल है तो आप उसको फालो कर सकते हैं आपको ये सारे वीडियोलियो अ आटो प्ले पर भी मिलेंगे चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन आया है बहुत इंपोर्टेंट थ तो जितने भी student है law के आठ semester के student जिनका भी exam हुआ था ये 172022 के तो वो लोग अगर revaluation के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो लोग online आवेदन कर सकते हैं एक अप्रेल रात के बारा वजे तक और online इसका सूल कभी भुकतान कर सकते हैं तो याद रखिए लाव अले और semester के इसी 172022 के student revaluation के लिए online आवेदन कर सकते हैं एक अप्रेल तक दुसरा जो notification है यहाँ पर यह बहुत ही important है अभी आने वाले exam को लेकर बहुत ज़दे इंपोर्टेंट है आपके लिए बात को जानना जैसे कि जो लाव वाली student है जिसमें बीए बीए लेलबी बीकॉम लेलबी और लेलबी और लेलबी में जो है यहाँ पर रिवैलुएशन की स्विधा होगी और एटिक एटिक की बात की जाए तो बीए लेलबी बीकॉम लेलबी लेलबी और लेलबी की सेमस्टर परिक्छाओं में केवल एक विशह में एटिक एटिक की स्विधा होगी और लेले में एटिक एटिक की स्विधा नहीं होगी और उस उसके साथ-साथ यहाँ पर जो semester प्रणाली के अंतरगत जो संचालित courses है उसमें PG level की courses जो होंगे जितने भी यहाँ पर semester होंगे PG level के उसमें आप लोग revaluation नहीं करवा सकेंगे उसमें शिरी pre-totaling होगी तो PG के जितने भी courses है उसमें आपके result से अगर आपको कोई और दो बहुत important notification यहाँ पर सहिंदन कुमार पटेल युनिवर्सिटी ने जारी किया है तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए अगर यूटूब पर देख रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइक नुटन दबाएए फेस्बूप पर देख रहे है तो प